नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, क्याम छो, मजामा छोने, आजे आपने दोरण आठना एक प्रकरण विशे वाद करवाना छे, आप प्रकरण उपर जीए, ते पेला आपने पुरुवग्न्यान जुए तमे सानी उपर वस्वाट करो छो, खुब सरस, तमारो जवाब तद्धन साचो छे, तमे जमीन उपर वस्वाट करो छो, आजमीन उपर तमारे खेती करवी होई, तो केवी जग्या पसंद करशो, खुब सरस, तमे जो खेती करवी होई, तो आपने पानी नी सगवड होई, जिग्ये थी मर्तु होई छे तमने खबर छे खुब सरस आपने आ पाणी वर्साद नदी सरोवर तड़ाव आ बदी जिग्ये थी मर्तु होई छे तमने खबर छे वर्साद ज्यारे आवतो होई छे तो ये वर्साद नी साथे साथे क्यारेक सुप हूंका तु होई छे खुब सरस तमे तो हस्यार छो आ वर्साद नी साथे साथे क्या रेक पवन पन फुंकातो होई छे तमे जोईने मित्रो के तमे जे जिग्याई वस्वाट करो छो त्या तमारी आजू-बाजू मा पाणी, जमीन, हवा आ बदू आवेलू छे तो आवाज एक प्रकरण विशे आपने वात करी शू जे नू नाम छे आपनी आसपास सू तो आप प्रकरणू पर आपने जईये विद्यार्थी मित्रो तमे कौनी साथे रहो छो, खुबत सरस तमे तमारा परिवानना सब्व्यों नी साथे रहो छो जे नी अंदर माता पिता, भाई बेन, दादा दादी, आ बदा आपना कुटूम ना सब्व्यों छे साचुने, तो जेवी रिते आपना कुटूम छे, तेवी रिते सूर्या नू पन एक कुटूम छे सूर्याने तमें जोयो असे, आ सूर्या नो पन एक परिवार छे, आपने एनी एक स्लाइड जोये, तमें जुओ अमित्रों, आ सवर परिवार ना सब्व्यों नियंदर, बूद, सुक्र, प्रुथ्वी, मंगर, गुरु, सनी, उरेनस, अने नेप्थ्यून, आ सवर परिवार सब्व्यों छे, आ सवर परिवार नी अंदर, प्रुथ्वी, ए खुबज अगत्या नो एक सब्व्य छे, प्रुथ्वी नी उत्पत्ती विशे, आपने जुवाजी ये, तो एवु मानवां मा आवे छे, के प्रुथ्वी नो उत्वव ए ब्रह्मान मा थी थाए छे, समय भ्रह्मान एक अगनी पिंड अतु, त्यामा थी एक विश्पट थायो, जैने आपने बिग ब्येंग के महा विश्पट तरीके ओडखिये छीए, औने ए पछी त्यामा थी आकास गंगा अस्तित्व मावी, औने ताराव अस्तित्व मा आवे, औने त्यार बाद ग्रहो अस्तित्व मा आवे, आम आपनी प्रुथ्वी ए सुर्य मा थी छुटी पड़ी, औने ए समय ए अगन गोडा समान हती, आपने एनू चित्र जोईए, तो तम्ये चित्र नियंदर जोश्यो, के आपनी प्रुथ्वी ए सुर्य मा थी छुटी पड़ी, त्यारे सड़कती यद एनी सपाटी ने ठंडी पड़ता 10 थी 15 और वर्ष जिटलो समय लाग्यों छे अने ए ठंडी पड़ता पड़ता एमाथी गन प्रवाही अने वायू आ त्रण स्वरूपे एनू रुपांतरन थायू छे तो जे तत्वो प्रुथ्वी माथी प्रवाही स्वरूपे रुपांतरित थाया त्याने आपने जलावरन कहिये छीए अने जे तत्वो गन स्वरूपे रुपांतरित थाया त्याने आपने गनावरन के मृदावरन तरीके ओड़किये छीए अने आवी रिते जे तत्वों वायुस्वरूपे रुपटरी ठाया त्याने आपने वातावरन कईये छे मित्रो आ त्रने आवरनो ना काराणे आपने प्रुथिव पर आपने जीवन जीवा माटे नी प्रात्मिक जरूरियाद जे कईये हवा पाणी औने खोडाक नो समाविस थाय छे अने इतला माटे आ ना कारणे जीवावरन अस्तित्वम आवी छे तो आपने प्रुथ्विव पर कूल आम चार आवरणों आवेला छी ए कया कया आवरणों आवेला छे ते जुईए तो प्रुथ्विव पर कूल आचार आवरणों मुरुदावरन, जलावरन, वातवरन, अने जीवावरन आचार आवरणों आवेला छे ત્યા मથી આપણે પ્યાલા આવરણ એટલે કે મૃદાવરણ વિશે વાદ કરીએ तो एनो मृदावरन नो अर्थ आपने जोईए विद्ध्यर्थी मित्रों आपने मृदावरन जेशे एनो अर्थ जेशे एना नाम माज एनो अर्थ समायलों छे एनी संदि छुटी पाड़िए तो मृदू वत्ता आवरण एटले मृदावरन अमृदू नो अर्थ ठाई छे माटी अने आवरण नो अर्थ ठाई छे पड आ मृदावरन एटले माटी नू बनेलू एक पड बिजु के आपने एन यू पर वस्वाट करिये छे एटला माटे आपने एने गनावरन तरीके पन उरखिये छिए, कारेंके ते माटी औने खडको जेवा गन पदार्थोनू बनेलू छे, एटला माटे आपने एने गनावरन कई सकी शुँ, खडको हवा थी एने खडका वरन पन क्यावा मावे छे, औने ते एने सिलावरन तरीके पन उरखवा मावे छे सीला एटले पत्थ आम मुरुदावरन ने आपने अलग अलग रिते उडख खिये छिए विद्यार्थी मित्रों मुरुदावरन प्रुथ्वी सपाटीनो कूल ओगंत्री स्टका जिटलो भाग रोके छे तमेजो श्यों के प्रुथ्वी जेशे ए प्र आवेलो छे लेकि केसरी रंग जिटलो भाग बतावे छे एनी अंदर ए ओगंत्री स्टका भाग छे ए आखी प्रुथ्वी उपर आटली जमीन आवेली छे ज्यारे लिलो रंग नो जे भाग छे त्या ए बदू पाणी छे एटले आम आपनी प्रुथ्वी उपर जे जमीन भाग छे एक खुबज ओछो शे विजू के विद्ध्यार्थे मित्रो तमें बसमा मुसाफरी करता आश्यों साचुने अथ्वा एक स्तरे थी बीजास तरे गया आश्यों तो तमें जोई आशे जमीन छे जमीन दरेक जिग्ये एक समान नथी यह लेके प्रुथ्वीनी सपा आश्यों साति अलग अलग स्वारूपय जोआ मुड़ेशे कोई जग्याए परवतो शे कोई जग्याए रण प्रदेशे कोई जग्याए दर्या किनारों जोआ मुड़ेशे आधी कई शकाए के प्रूथ्वी नी सपाटी दरेक जग्याई एक समान न थी बीजु के प्रूथ्वी नो जे जाडाई शे पोपड़ो आपने कई ये शे नी सपाटी नो तो ए 74-100 किलोमीटर सुदी नी जाडाई धरावे शे बुजु के आ प्रूत्वी नी पेटार नी अंदर हजु पन घर्मीनु प्रमान वदारेशे एनी उपननी सपाटी थनडी पडीछे पन अंदरनी सपाटी एथनडी पडी नथी एटले प्रुथ्वीना पेटार मां जेम जेम उंडे जेए त्याम त्याम तापमान वत्तु जाई शे अने आना काराने प्रुथ्वीना पेटार मां जे खड़को आवेला शे ए खड़को पिगडवा लागे शे अने पिगडीने जे रस्त यार थाई तेने आपने बूरस के मेगमा कईए छिए आ बूरस जारे प्रुथ्वी सपाटी थी 12 आवतो उचे त्यारे तेने आपने आने लावा कईए छे विद्यर्थी मित्रों प्रुथ्वीना पेटार मा कितलाक वाईयो पन आवेला छे अने आवाईयो घर्मीना काराने बार निकरवानो प्रहत्न करे छे साथे साथे एनो उपर आवेला खड़को नू दबान पन इतलूज होई छे आम दबान अने घर्मी बन्ने पडिबरोनू सम्तुलन जड़वातू रेतू होवा थी प्रुथ्वी नो पोपडो फाटी जता त्या ज्वाडा मोखी फाटी निकरे छे आ ज्वाडा मोखी जमीन नी अंदर थी ए बार निकरे छे ज्यारे ज्वाडा मोखी फाटे छे त्यारे ए भुकम पावाना काराने पन फाटी निकरतो होई छे एले जे जग्या पोलान मारी जग्या होई एवी जग्या थिया बार निकरवानो प्रहत्न करे छे अने ज्यारे फाटे छे त्यारे एक मोटो विस्फोट थाई छे अने अना काराने ए ज्वाडा मुखी जमीन उपर पत्रातो जुवा मर्तो होई छे आम आपने प्रुथ्वी जेशे ए प्रुथ्वी पर्णू मुरुदावरन विशे आपने आ माहेती मेडवी हवे आपने आ मुरुदावरन नी उप्योगी ता जुवी है तो मुरुदावरन जेशे ए मुरुदावरन गणीबदी रिते उप्योगी छे तमें कल्पना करो कि जो मुरुदावरन न होई तो आपने साना उपर वस्वाट करिये, उद्योगों क्या स्थापिये, पानी क्यों राखिये, आवा घणा बदा प्रस्टनों आपना मनमा उद्वावे. एटले मुरुदावरन छे एटला माटे आपनु अस्तित्व छे, मुरुदावरन उपर आपने खेती करी सकिये छे, मुरुदावरन उपर आपने उद्योगों स्थापित करी सकिये छे, आपनु मकान मुरुदावरन उपर आवेलू छे, मुरुदावरन एटले के जमीन माथी आपने खनी जो बार काटी सक्किये छे, आ सिवाय एनी माटी माथी आपने मातला बनावी ने यमा पानी पमभरी सक्किये छे, आ बद्धी वस्तो आपना आजु बाजुमा जोवा मरती होई छे, एटले आरते आ म्रुदावरान जेशे ए आपने खुबज उप्योगी साबित से थाई छे, पण विद्ध्यार्थी मित्रो तमें जुओ के म्रुदावराननी आ उपियो गिता तो छेज, पं साथे साथे आपने जे प्रवुतियों करिये छे, ए प्रवुतियों नी असर ए मुरुदावरान उपरपन पड़ती होई छे, अने एना कारने मुरुदावरान હોટો આપણે જોઈએ તમે આ ફોટો ગ્રાપસની અંદર જોતા આશે કે એની અંદર એક ફોટો આપે શે ત્યામાં જમીન જેશે એ જમીન ઉપર નુક્શાં થતુ હોઈ છે એટલે મ્રુદાવરાન જોખમાતુ કોઈ છે ખણી જો મેળવા માટે આપણે જમીન ની અંદર થી ખણી જો મેળવા માટે એનુ ખોદકામ કરતા ઓઈ છે અની ખોદકામ કરવાના કારણે આ જમીન માંથી જે ખણી જો બાર કાટી લેએ છે એલે જમીન ના પેટારની અંદર સમ્તુલા જડવાતી નથી અને એના કારણે પણ મ્રુદાવરણનું અસ્તિતવ જેશે જો હહમાતુ હોઈ છે ત્રિજુ કારણ જોઈએ તો ખણીચ તેલ નોઈ સોત્ખોળ માટે ગણિબધી જેગ્યાઈ ઉંદુ સારકામ કરવા માંતુ એટલે આમ મરુદાવરણ આપણે ઘણિબધી આપના સ્વારથ માટે મરુદાવરણને આપણે હાની પહચારતા હોઈએ છીએ આ સીવાય પાતાળકુવા અને બોર જે બનાવમ આવે છે એના કારણે પણ મરુદાવરણ જેશે એનુ અસ્તિતવ જોખમા અને મ્રુદાવરણ પરથતી અસરું વિશે તમે જાણીં નમસકાર